ईडी के साक्ष्य के बाद भी नहीं होती कार्रवाई, अधिकारी दबा कर बैठ जाते हैं फाइल, झारखंड हाईकोर्ट में जनहित याचिका दाखिल। सरकार को साक्ष्यों के साथ मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपितों की जानकारी देने के बाद भी प्राथमिकी दर्ज नहीं किए जाने पर झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की गई है। सेवानिवृत्त आईपीएस अरुण कुमार उरांव ने अपने अधिवक्ता अभय कुमार मिश्रा के माध्यम से ये याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि prevention of money laundering act 2002 के सेक्शन छियासठ के भाग दो के तहत प्रवर्तन निदेशालय ईडी राज्य सरकार को आरोपितों के खिलाफ साक्ष्य एवं सूचना उपलब्ध कराती है ताकि राज्य सरकार कार्रवाई करे, लेकिन सरकार इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। सूचना मिलने के बाद भी कोई प्राथमिकी दर्ज नहीं। मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले भ्रष्ट अधिकारियों एवं अन्य आरोपितों के खिलाफ झारखंड सरकार को साक्ष्य एवं सूचना मिलने के बाद भी कोई प्राथमिकी दर्ज नहीं की जा रही। राजीव अरुण एक्का, प्रेम प्रकाश आदि आरोपितों के खिलाफ सरकार कार्रवाई से बच रही है। ईडी की साक्ष्य एवं सूचनाओं के बाद भी आरोपितों की फाइल सरकार के अधिकारी दबाकर बैठ जाते हैं। प्रार्थी ने बताया कि निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम की 36 फर्जी सेल डीड पकड़ी गई हैं। उनकी कई संपत्तियों को ईडी ने अटैच किया है। इसके बाद ही पीसी एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज नहीं की गई है। याचिका में कहा गया है कि ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई को लेकर प्रार्थी ने राज्य के मुख्य सचिव के पास 11 अक्टूबर 2023 को अभ्यावेदन दिया था, लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इसके बाद उन्होंने जनहित याचिका दाखिल की है।
आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और ऐसी ताज़ा तरीन और रोचक जानकारियाँ प्राप्त करते रहें।